तो गाइस हम लोग सीख रहे थे यहाँ microservices का ट्यूटोरियल और अभी तक आपने Playlist नहीं एक्सेस की तो आप जाकर के Playlist को एक्सेस कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल्स अवेलेबल हैं microservices का। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। चलिए इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं गाइस। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ध्यान से देखिएगा। हम लोग जब एक सर्विस से अपनी दूसरी सर्विस को कॉल कर रहे थे तो वहाँ पे हम लोग जो यूआरएल यूज़ कर रहे थे वो यूआरएल hard coded था, जिसमें तो गाइस हम लोग Host and Port जो है वो हार्ड कोड कर दे रहे थे। इससे क्या होगा प्रॉब्लम, इससे प्रॉब्लम होगी जब सपोज रेटिंग सर्विस हमारी किसी दूसरे Host पे गई या किसी दूसरे Port पे गई तो हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाएगा भाई, क्योंकि हमारी ये वाली जो सर्विस कॉलिंग है वो एरर देने लगेगी, क्योंकि ऑब्वियसली बात हमारा Host चेंज होएगा एंड Port चेंज होएगा। यही चीज़ हम लोग अपने होटल सर्विस में भी कर रहे थे। हम लोग इसमें भी ये जो यूआरएल है वो Host, वो Host और उसका Port हम लोग हार्ड कोड कर दे रहे थे। तो हमें क्या करना है, हमें ये चीज़ डायनेमिक करनी है भाई। डायनेमिक इन द सेंस हमें कुछ ऐसी चीज़ यहाँ पे यूज़ करनी होगी जिससे Host की और Port की डिपेंडेंसी हट जाए। तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं अपने सर्विस का नाम। जैसे रेटिंग सर्विस है तो हमारे रेटिंग सर्विस का नाम क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे रेटिंग सर्विस का नाम है रेटिंग सर्विस। तो हम लोग इस नाम को यूज़ करने वाले हैं to call the rating service from one, from one micro service to, to call another micro service. कहने का सिंपल मतलब है कि हम एक microservice को कॉल करने के लिए दूसरी microservice से उस, उस सर्विस का नाम यूज कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं एग्जैक्टली, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, सिंपली हम इस Host और Port को हटा करके हम यहाँ पे कर देंगे, क्योंकि हम लोग कॉल कर रहे हैं रेटिंग, तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे यूज कर लेंगे रेटिंग सर्विस, ठीक है, रेटिंग सर्विस। आप देख सकते हो एग्जैक्टली यही वाली जो सर्विस का नाम है वही सर्विस का नाम हम लोगों ने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। एग्जैक्टली हम लोग वही सर्विस का नाम लिख देंगे। एंड यहाँ पे भी हम लोग, क्योंकि ये होटल सर्विस है तो हम यूज़ करेंगे होटल सर्विस, तो हम होटल सर्विस का नाम यहाँ से लाएंगे एंड हम लोग यहाँ पे होटल सर्विस यूज़ कर लेंगे। ओके, अब आपको भी क्या करनी है, यहाँ पे तो सिर्फ मैं एक कॉल करके दिखा रहा हूँ, लेकिन कभी भी अब क्या होगा कि क्योंकि सारी जो सर्विसेज हैं वो हमारे एक सर्विस रजिस्ट्री से या सर्विस, सर्विस रजिस्ट्री से एक सर्वर है या डिस्कवरी सर्वर है, वहाँ पे सब सारी सर्विसेज हमारी रजिस्टर्ड है, तो वहाँ पे उनका एक नाम डिफाइन, डिफाइन कर दिया गया है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे ये नाम डिफाइन है, hotel service, rating service and ये सारे नाम डिफाइंड है। तो अब हम लोग कभी भी कॉलिंग करते हैं एक सर्विस को दूसरे सर्विस से, तो आपको यहाँ पे आईपी एड्रेस नहीं यूज करना, Port नंबर नहीं यूज करना और ये डिपेंडेंसी हटा देनी हमें, सर्विस का नाम हम बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया है Host को एंड Host को Port को किससे, सर्विस के नाम से। अब कभी भी आप किसी भी सर्विस को कॉल करिए अपने microservices के इन्वायरमेंट में, कहने का मतलब चाहे आप होटल सर्विस को कॉल करिए, चाहे रेटिंग सर्विस को कॉल करिए, किसी को भी कॉल करिए, तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो सर्विस का नाम, जो सर्विस का नाम आपने दिया है जो कि रजिस्टर्ड है आपके डिस्कवरी सर्वर से। तो चलिए देखते हैं ये काम करता है कि नहीं करता। एग्जैक्टली हम लोग सारे सर्विसेज को एक बार रिस्टार्ट कर लेते हैं।
या यूज़र को रिस्टार्ट करते हैं यार, क्योंकि हमने चेंजेस तो सिर्फ यूज़र में किया है, तो हम यूज़र को एक बार रिस्टार्ट करेंगे एंड देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और अगर नहीं करेगा तो हम लोग क्या करते हैं गाइस, हम लोग कुछ चेंजेस करते हैं भाई जिससे काम करने लगे, क्योंकि यार तरीका तो हार्ड कोड करने का तरीका बेकार है, एकदम बेकार है, बस उससे काम होगा बट प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आएगी, ठीक है, क्योंकि बार बार कोई सर्विस किसी पोस्ट पे, Host पे चल रही होगी, कोई सर्विस किसी Host पे चल रही होगी, कोई सर्विस किसी Port पे चल रही होगी, कोई सर्विस किसी Port पे चल रही होगी, तो वो आइडिया बेकार था। ये आइडिया हमारा काम का हो सकता है, बट आ जाते हैं यहाँ पे एंड एग्जैक्टली रिफ्रेश करेंगे तो सारी सर्विसेज चल तो रही भाई, भी कोई दिक्कत नहीं, बट हम लोग यूजर सर्विस की एपीआई कॉल करते हैं, वो एपीआई जो होटल को भी यूज़ कर रही है एंड रेटिंग सर्विस को यूज़ कर रही है। सो हमारा यहाँ पे पोस्टमैन ओपन है and let's hit a single user. हम इस यूज़र को गेट करेंगे और उस, उस, इस यूज़र को गेट करेंगे तो हमें यूज़र के साथ साथ हमें मिलेंगे उसके सारे रेटिंग्स, और उसके सारे रेटिंग्स के साथ साथ हमें मिलेगी सारे रेटिंग्स के साथ हमें होटल्स भी मिलेगा। तो अगर मैं सेंड करूँ तो आप देखोगे हम्म, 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 यहाँ पे एग्जैक्टली हमें कुछ एरर में मिल गया देखने को, एंड इसका मतलब हमारा काम नहीं हुआ, ऑब्वियसली बात कुछ एरर देखने को मिलेगी। एंड आप एरर को पढ़ सकते हो, आप देख सकते हो रेटिंग सर्विस अननोन Host, ये रेटिंग सर्विस अननोन Host आ रहा है। तो एग्जैक्टली हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए, ये जितनी भी एपीआई हैं उसको कॉल कौन कर रहा है भाई, उसको कॉल कर रहा है RestTemplate, उसको कॉल कर रहा है RestTemplate. तो यार हम लोग कैसे RestTemplate को इनेबल करेंगे कि भैया वो हमारे Host को ना यूज़ करे, हमारे Host को ना यूज़ करके या सर्विसेज के Host को ना यूज़ करके वो सर्विसेज के नेम को यूज़ करे। तो हमने जहाँ पे इसको बनाया था बीन, चलते हैं वहाँ पे, एंड हम लोग यहाँ पे एक एनोटेशन यूज करेंगे that is a load balance, load balance. तो इंटरनली हम ऐसा RestTemplate बनाना चाह रहे हैं जो लोड को बैलेंस कर ले। अब लोड बैलेंसर क्या होता है, आप लोड बैलेंस्ड क्या क्या चीज़ होती है, ध्यान से देखिए, जब एक से ज़्यादा मल्टीपल इंस्टेंसेस होते हैं तो लोड को डिस्ट्रीब्यूट करना। तो यहाँ भी हम लोग ऐसा RestTemplate बनाना चाह रहे हैं लोड को डिस्ट्रीब्यूट कर ले, इन that case वो अपने सर्विसेज के नेम को यूज करेगा काम करने के लिए। तो मैं एक बार इस बार यूजर सर्विस को रिस्टार्ट कर देता हूँ और अब हमारा काम हो जाएगा एग्जैक्टली। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो हमारा यहाँ पे लोड बैलेंस्ड भी होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट करने में या रिक्वेस्ट जो आ रही है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में, क्योंकि यार अगर मल्टीपल इंस्टेंसेस हुए तो लोड बैलेंसिंग की, की भी हमें जरूरत पड़ेगी। ओके, सो यहाँ पे हमारा सर्विस स्टार्ट हो चुका है। अगर हम यहाँ पे क्या करें, सेट करें, सेंड करें, तो आप देखोगे हमारे पास एग्जैक्टली वही आउटपुट आ रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास रेटिंग सर्विस के अंदर, सॉरी हमारे पास यूजर सर्विस मैंने कॉल किया था, यूजर सर्विस से हमें पर्टिकुलर यूजर मिल रहा है हर्ष कुमार तिवारी, एंड यूजर मिल रहा है तो हमें यहाँ पे उसकी ईमेल आईडी भी मिल रही है, एंड ईमेल आईडी मिल रही है तो साथ साथ में हमें उसका अबाउट भी मिल रहा है एंड उसकी सारी रेटिंग्स भी मिल रही है। हर्ष ने सिर्फ एक ही रेटिंग दे रखी है एंड वो है इस होटल की रेटिंग। अगर हम क्या करें, सारे यूजर्स को फेच करें, ठीक है, एंड अजय कुमार पांडे के भैया रेटिंग निकालते हैं हम लोग, कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं, चेंज करते हैं आईडी, पेस्ट कर देते हैं, सेंड कर देते हैं। एग्जैक्टली तो सारी रेटिंग्स आ रही हैं, इन्होंने दो रेटिंग कर रखी है एंड दो रेटिंग की सारे होटल भी आ रहे हैं, ऑब्वियस बात है ये भी होटल आ रहा है इसका और इसका ये भी होटल आ रहा है। सो I hope आपको चीज़ आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि कैसे हम लोग क्या कर सकते हैं, सर्विस का नाम यूज़ कर सकते हैं, microservice का नाम यूज़ कर, कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ कॉलिंग With the help of your host name और Port नंबर। सो इस तरीके से हम लोग करेंगे। एंड ये तरीका एक अच्छा तरीका काम करने के लिए कि भैया हम सर्विस का नाम यूज़ करेंगे। अब इससे फ़ायदा क्या है, फ़ायदा देखिए, फ़ायदा ये है भाई कि बाई चांस अगर आज या कल आपने Port नंबर चेंज किया, लेट सपोज मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ रेटिंग सर्विस, अगर रेटिंग सर्विस का Port नंबर चेंज हुआ, let's open the S R C main resource and Y M L file. मैं रेटिंग चेंज कर, इसका Port नंबर चेंज करके 9093 कर देता हूँ और हम रिस्टार्ट कर देते हैं अपनी रेटिंग सर्विस को। अभी आपको फ़ायदा एग्जैक्टली फ़ायदा दिखने लगेगा कि इसका एक्चुअली क्या फ़ायदा था और हमने क्यों चेंज किया, उसका फ़ायदा है भी कि नहीं। तो अब मैंने यहाँ पे Port चेंज कर दिया। ऑब्वियसली बात हमने Host नहीं चेंज किया क्योंकि कंप्यूटर का Host तो हमारा एक ही है भाई, एक ही एक ही Host पे एक ही कंप्यूटर पे सारी चीज़ें चल रही हैं, तो हमने Host नहीं चेंज किया, बट हाँ हमने Port नंबर चेंज किया। अब अगर हमारा पहले वाला कोड होता, लेट सपोज हमने hard code कर रखा था Host and Port, उस केस में हमारा रेटिंग सर्विस नहीं चल रही। बट अभी क्या होगा, अभी अगर मैं रिक्वेस्ट करता हूँ तो आप देखोगे एग्जैक्टली एग्जैक्टली आप देखोगे यहाँ पे कुछ एरर आ रही है, बट एक सेकंड भाई हम एक बार रिस्टार्ट कर लेते हैं अपना, ठीक है। सो 9093 आ रही है, परफेक्ट रेटिंग सर्विस चलना चाहिए, चलना चाहिए। हाँ let's see क्यों नहीं चल रहा है। ओके सो एक बार हम लोग क्या करते हैं, अपना यूजर सर्विस एक बार स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। So let's start user service restart कर लेते हैं, एंड साथ ही साथ में हम सर्विस रजिस्ट्री को भी आई थिंक रीस्टार्ट कर लेते हैं एक बार। हालांकि चेंजेस तो हो चुके हैं यहाँ पे, बट फिर भी हम लोग एक बार यूजर सर्विस को रिस्टार्ट कर लेते हैं एंड एक बार अपने सर्विस रजिस्ट्री को भी रिस्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है, जिससे कि हाँ रेटिंग रेटिंग रिस्टार्ट हुई ना, हम लोगों ने चेंजेस रेटिंग सर्विस में किया, आई थिंक रेटिंग भी रिस्टार्ट हो चुकी है, सर्विस रजिस्ट्री को भी रिस्टार्ट कर देते हैं। ओके सो ठीक है, एंड रेटिंग को भी रिस्टार्ट करना है भाई। हम्म, ऐसा तो नहीं हमने दूसरे को रिस्टार्ट कर दिया क्योंकि बहुत सारे सर्विसेज हैं, तो आपको ये चीज़ ध्यान देनी होगी भाई। चलो मैंने रिस्टार्ट कर दिया ऑलमोस्ट सारी सर्विसेज को, एंड अगर हम अभी देखें तो परफेक्ट हमारी एक सर्विस को डाउन है, आई थिंक हमारी होटल सर्विस डाउन है क्या, हाँ लेट्स सी, हमारी होटल सर्विस डाउन है, तो होटल को एक बार रिस्टार्ट कर लेते हैं जिससे कि हमारी होटल सर्विस आ जाए। तो अगर कोई सर्विस डाउन होती भाई तो आपका सर्विस हिस्ट्री बता देगा भाई, यूरेका सर्वर जहाँ आपने इंप्लीमेंट कर रखा है, ठीक है, सर, सर्विस डिस्कवरी सर्वर। तो अगर हम यहाँ पे आते हैं एंड अगेन हम अपने यूरेका सर्वर पे जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, एग्जैक्टली हमारी होटल सर्विस आ चुकी है। एंड अभी हमने Port नंबर चेंज कर दिया, इन दैट केस अगर मैं रन करूँ तो एग्जैक्टली आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा Port नंबर चेंज करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सो, हमें कोड में कोई चेंज करने का नहीं, कोड कोड में कोई भी चेंज करना नहीं पड़ेगा अगर आप सर्विस का नाम यूज़ करोगे। और इसीलिए आपने सर्विस का नाम दिया भी तो है कि हम उन सर्विस को भाई सर्विस के नाम की हेल्प से पुकार सकें। सो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी एंड कैसे हम लोग ये काम कर रहे हैं RestTemplate को यूज़ करके, लोड लोड बैलेंस्ड को यूज़ करके।
आ, कैसे हम लोग सर्विस का नाम यूज़ कर सकते हैं instead of using host number and as and port number. ये चीज़ हमें हमारे यूआरएल को हार्ड कोड होने से बचाती है, सर्विस का नाम यूज़ करने से ये फ़ायदा हमें होता है। ओके, सो इस वीडियो में इतना रखते हैं। आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आई कैसे हम लोग आईपी एड्रेस की जगह पे सर्विस का नाम यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत। और हाँ, अभी तक आपने प्लेलिस्ट नहीं एक्सेस की तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा पूरी प्लेलिस्ट का लिंक, आप जाके इसको एक्सेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, बाय बाय।